BGMI में क्लोज रेंज की फ़ाइट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, लेकिन अगर आपका जो एम स्टेबल ही नहीं है तो यार आप वो फाइट हारते रहोगे, क्योंकि जब भी सामने वाला बंदा आपके जिगल देगा आपको तो यार आपका एम चोक होता रहेगा, आपका जो हेड लेवल पे एम नहीं रह पाएगा। तो उसी को इम्प्रूव करने के लिए मैं आज आपके लिए एक ड्रिल लेकर आ गया हूँ, जिससे आपका जो Aim Stability है वो काफ़ी हद तक बढ़ जाएगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वो दोस्तों यार आपको इस जगह पर आकर प्रैक्टिस नहीं करनी है, क्योंकि यार ये जो हेड लेवल से काफ़ी ज़्यादा छोटी दीवार है, अगर आप यहाँ पर प्रैक्टिस करोगे तो आपकी जो मसल मेमोरी है वो गलत बनने वाली है। आपको इस जगह पर आगे ये जो दो दीवारों के बाद आपको ये दीवार दिख रही है, यहाँ पर आपको आ जाना है और ये जो दीवार है यार आपके हेड लेवल के एग्जैक्ट बराबर है, बिल्कुल उसी लेवल पर है। तो आपको यहाँ पर प्रैक्टिस करनी है और इससे आपकी जो एम स्टेबल हो जाएगा और आपकी मसल मेमोरी डेवलप होगी, जिससे आपका जो एम है वो यार हेड पर जाने वाला है सीधा। तो आपको यहाँ पर 10 मिनट डेली से प्रैक्टिस करनी है और भाई आपका एम सच में बहुत ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा। अगर आपके सामने कोई भी बंदा जिगल दे रहा है तो आपको जो एम स्टेबल होकर आप जिगल दे पाओगे अच्छे से, आपके हेडशॉट ज़्यादा कलेक्ट होने शुरू हो जाएंगे। तो गाइज़ यही थी यार आज की वीडियो, और अगर चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो सब्सक्राइब करो, लाइक मारो इस वीडियो को। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।